टॉम एन जेरी एक ऐसा शो जिसके लिए बच्चा बच्चा दीवाना है ये शो दुनिया के मोस्ट पॉपुलर एनिमेशन कार्टून शोज में से एक है इस शो के चाहने वालों की कमी नहीं है विल्यम सहना और जोसिफ बरबरा के बनाये चुहे बिल्ली की अमर कहानी जिसमें एक छोटा चुहा रात दिन बिल्ले की नाक में दम करता रहता है एक दूसरे से उलजने के अलावा दोनों को और कोई काम नहीं होता अगर हम बचपन के दिनों को याद करें तो हमें याद आता है कि एक बिल्ला था टॉम और एक चुहा था जेरी दोनों हर दम लड़ते रहते थे लेकिन क्या टॉम और जेरी हमेशा लड़ते रहे क्या उन दोनों की कहानी लड़ाई पर ही खत्म हो गई या उनकी कहानी कभी खत्मी ही नहीं हुई नमस्कार दोस्तों मिरा नाम है रवी और स्वागत है आपका एक्टॉन फैक्ट में दोस्तों टॉम एंजेरी एक ऐसा शो था कि अगर आज भी हमें कहीं चलता हुआ दिख जाए तो हम बस इसे ही देखते रहेंगे दोस्तों जरा सोचिए याद कीजिए अपने बचपन के वो दिन जब ये शो टीवी पर आता था तब हम सारे काम छोड़ कर बस इसे देखने में लग जाते थे याद कीजिए दोस्तों हमने इस शो को कितना प्यार दिया है लेकिन बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि टॉम एंड जेरी की इस कहानी का अंत कैसे हुआ था आखिर क्या हुआ था टॉम एंड जेरी के लास्ट एपिसोड में जानने के लिए देखिए आज का इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकिन दोस्तों उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आयो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं क्योंकि मैं ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो अप्लोड करता रहता हूँ तो यार बिनादेरी के शुरू करते हैं आज का इंट्रेस्टिंग वीडियो तॉम और जेरी की पहचान उसकी मस्ती और शरारत है मगर दोस्तों इस सीरीज का एक एपिसोड ऐसा भी है जिसमें ना मस्ती है और ना हसी है इसे कार्टून के एतिहास का सबसे डार्क एपिसोड कहा जाता है जिसमें टॉम और जेरी एक साथ मर जाते हैं MGM's के original सुम और जेरी सीरीज में एक एपिसोड है जिसका नाम है Blue Cat Blues कहते हैं कि यह इस कहानी का अंत था टॉम और जेरी की कहानी किसी सीरियल जैसी नहीं थी कि जहाँ एपीसोड की कहानी आगे बढ़ा दी जाए इसके हर एपीसोड में किरदार वही पुराने रहते थे मगर कहानी नहीं होती थी लेकिन जिस तरह हर एक चीज़ की एकस्पाइरी डेट होती है वैसे ही इस सीरीज को भी कभी न कभी तो खत्म होना ही था तो इसे बनाने वालों ने सोचा कि इस कहानी का ऐसा अंत करें कि लोगों को सच में लगेगी टॉम और जेरी का अंत हो गया है दोनों मर गए मगर ये मौत सीधे सीधे नहीं दिखाई गई इसे इस तरह पेश किया गया कि देखने वाले समझ जाए कि टॉम और जेरी एक साथ मर गए इस एपिसोड में टॉम और जेरी दुखी होकर आत्माहत्या करते दिखते हैं टॉम के पास दुखी होने की वज़ा होती है और जेरी इसलिए उदास होता है क्योंकि टॉम उदास है एपिसोड शुरू होता है टॉम की उदास सूरत से वो रेल की पट्रियों पर मुझ लटकाया बैठा है और जेरी दूर से टॉम को देख रहा होता है फिर जेरी आगे की कहानी नरेट करता है कि टॉम की ये हालत कैसे हुई जेरी बताता है कि वो दोनों पहले कितने मज़े से रहा करते थे पर एक दिल टॉम की जिंदगी में एक सफेद रंग की बिल्ली आती है और टॉम उस बिल्ली को चाहने लगता है उसके लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए तयार रहता है अपनी कीमती चीज़ें बेच कर टॉम एक हीरे की अंगूटी खरीदता है और उस बिल्ली को प्रपोस करने चला जाता है पर वहाँ वो बिल्ली उसे एक बड़ा सा हीरा दिखाती है जो उसे एक अमीर बिल्ले बुज ने तोफे में दिया होता है अब टॉम बेचारा क्या करे बिल्ली को तो महंगे तोफे चाहिए वरना वो तो टॉम की तरफ देखेगी भी नहीं टॉम जब भी उस बिल्ली को इंप्रेस करने की कोशिश करता तो वो अमीर बिल्ला बुज हर बार टॉम के रास्ते में आ जाता और अपनी दौलत के बल पर उस बिल्ली को इंप्रेस कर लेता टॉम के पास पैसों की कमी होने के कारण टॉम खुद को बेज देता है और सारी जमीन गिर्वी रख देता है ताकि वो एक कार खरीद सके वो अपना एक हाथ और एक पैर भी गिर्वी रख देता है ताकि वो ये कार खरीद कर अपने प्यार को इंप्रेस करने में कामयाब हो जाए फिर टॉम एक कार खरीद कर उस बिल्ली के घर उसे इंप्रेस करने के लिए जाता है लेकिन वो अमीर बिल्ला बुझ फिर से टॉम की सारी महनत पर पानी फेर देता है और टॉम से भी ज्यादा लंबी और महंगी कार ले आता है जिससे टॉम की सारी महनत बरबाद हो जाती है फिर टॉम डिप्रेशन में चला जाता है और बहुत ज्यादा धूद पीने लगता है जो की शराब पीने को सिंबोलाईज करता है टॉम बहुत कोशिश करता है लेकिन वो बिल्ली उसे भाव नहीं देती टॉम अब बहुत ज्यादा डिप्रेस हो जाता है और जेरी टॉम को संभालने की कोशिश करता है टॉम का दिल पूरी तरह टूट जाता है वो जब ये देखता है कि वो बिल्ली उस अमीर बिल्ले बुच से शादी कर लेती है टॉम को इस बात का गहरा सदमा लगता है उसके उपर खूब सारा कर्ज चड़ जाता है उसे लगता है कि उसके पास अब जीने का कोई मकसद नहीं है और वो ये सब सोच कर रेल की पट्रियों पर सुसाइट करने के लिए चला जाता है जेरी ये सब देख रहा होता है जेरी को टॉम पर बहुत दया आती है लेकिन जेरी एक बात सोच कर बहुत खुश होता है वो ये सोचता है कि कम से कम मेरा सच्चा प्यार मुझे धुका नहीं देगा लेकिन हमारे जेरी का दिल भी तूट जाता है जब वो ये देखता है कि उसका सच्चा प्यार भी किसी और चुहे का हो चुका है और फिर दोनों टॉम और जेरी उदास होकर रेलवे ट्रेक पर बैट कर ट्रेन का इंतजार करते हैं अगले ही सीन में पीछे से ट्रेन की आवाज आती है और ट्रेन उनके उपर से गुजर जाती है टॉम और जेरी की लाश तो नहीं दिखती मगर खुन का एक फवारा जरूर आता है इससे लगता है कि वो दोनों मर गए ये शायद इस पूरी सीरीज का इकलोता ऐसा एपिसोड है जहां टॉम और जेरी लड़ते नहीं है जहां जेरी टॉम को परिशान नहीं करता बलके उसकी परवा करता है तो दोस्तो ये थी टॉम और जेरी के लास्ट एपिसोड की पूरी कहानी दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो में जरूर मजा आया होगा अगर आप भी टॉम एंजेरी के फैन होतो यार लाइक जरूर कर देना और अगर चैनल पे पहली बार आयोतो यार सबस्क्राइब किये बिना मत जाना थैंक्स फर वाचिंग